अगामी विधान सभा चुनाओं को लेकर आजसू पाटी ने कमर कस लिया है। इसी कड़ी में पाटी ने तमार विधान सभा से बुथ परबारियों की बैठा कर चुनावी रनीती बनाना शुरू कर दिया है। इसके लिए बूथ अस्तर्य कमीटी का गठन किया गया है। इसका नाम चुलहा प्रमुक रखा गया है। पाटी के तमाम बूथ कमीटी के सघस से एक ही लाइन पर राजि में बाच्चीत करें इसको लेकर परसिक्षन भी सुरू कर दिया गया है। आजसू पाटी के प्रवकत में प्रतेक घर में चूलहा जलने में योगी होना है राजशित के करब से बनना है पूरे तमार पिधा सभा के सभी बूत परभाड के साथ समिक्षा बैठक है और अगले विधान सभार चुनाओं की हर भूत की मजबूती को ले करके विशेश रूप से सबसे प्रभारियों से समिख्छा की जाएगी खास कर पाटी के विचार को पाटी की सोच को जनजन तक पहुचाने का हर परिवार तक विचार को पहुचाने का पाटी के विचार को अस्थाइत देने का बूत परभारियों के माध्यम से किया जाएगा साथी आज बूद परभारियों के द्वारा बनाएगे हर बूद में चुला परमुक है उन सभी चुला परमुकों का भी समिच्छा किया जाएगा पार्टी ये सुनिचित करना चाहती है कि हम सिर्फ जनादेश के लिए चुनाओ नहीं लड़ते बलकि जनादेश से जुड़े हुए उन तमाम परिवार के चुला को भी हम जलाने का काम करेंगे जहारखंड अंदोलन में सक्रिय भूमी का निभाने वाली पार्टी आजसू पार्टी बाकी पार्टियों से अलग तरीके से कारेकर जनता के बीच पहुँचने की कोसिस कर रही है ऐसे में पार्टी की रननीती सिर्फ जादा से जादा सीटों पर अपनी पकड़ बनाना ही नहीं बलकि राजी के गंभीर मुद्दों पर सक्रिय होकर कारे करना है लेकिन वर्तमान परिवेस मेर पार्टी अपनी बूत कमीटी के माध्यम से लोगों को कितना वोट अपनी पार्टी के हीत में तब्दील कर पाती है यह तो वक्त ही बताएगा सबरंग समाचार के लिए तमार से जीतन सार की रिपोर्ट